हेलो एंड welcome दोस्तों, दीप Electronics LAB में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आप इस टीवी को देखिए जो कि सैमसंग का एक असेंबल टीवी है। इसके अंदर ये जो डिस्प्ले है ये क्रैक हो चुका है, यानी कि ब्रोकन हो चुका है। तो इसको रिपेयर करने का एक ही रास्ता है हमारे पास, इस का जो डिस्प्ले है इस डिस्प्ले को चेंज करना होगा और इस जगह पे हमें नया वाला डिस्प्ले को लगाना होगा। तो काफ़ी सारे लोगों को दिक्कत होती है कि उसके आसपास जो टेक्नीशियन होता है उनके पास डिस्प्ले अवेलेबल नहीं होता है। तो अगर आप अपने टीवी का डिस्प्ले को लगाना चाहते हो तो आप हमारे सर्विस सेंटर में आ सकते हो। और आज की इस वीडियो के अंदर आपको कंप्लीट बताऊंगा कि एक टीवी के अंदर पैनल को इंस्टॉल करने के लिए कौन-कौन सा स्टेप्स को फॉलो करने होते हैं और अगर पैनल को लगाने के बाद किसी भी टीवी के अंदर कोई भी दिक्कत आएंगे तो उस दिक्कत को दूर कैसे करेंगे और उस चीज़ को कैसे सॉल्व करेंगे, आज के इस वीडियो के अंदर आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा। सबसे पहले मैं इस टीवी के अंदर से इस डिस्प्ले को बाहर निकालता हूं और बाहर निकालने के बाद इसके अंदर हम लोग ओरिजिनल एलजी टिकॉन वाला जो है इसके अंदर पैनल को लगाएंगे। तो अगर आप वाकई में देखना चाहते हो, जानना चाहते हो कि किसी भी टीवी का डिस्प्ले को कैसे रिप्लेसमेंट किया जाता है, तो आपको एक काम करना होगा। इस वीडियो के नीचे एक रेड बटन आपको दिखेगा, उस रेड बटन के ऊपर प्रेस कर दीजिएगा। उसके साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकॉन दिख रहा है उसके ऊपर भी प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए इस टीवी को खोल के इसके अंदर से पैनल को बाहर निकालता हूँ। टीवी का बैक साइड को ओपन करने के बाद हमने इसके अंदर जितने भी डस्ट वगैरह था सब कुछ हमने क्लियर कर दिया हूँ। और क्लियर और क्लीन करने के बाद अब हमारे बारी आते हैं कि पैनल का जो पीसीबी लगा हुआ है, जिसको सोर्स पीसीबी आप बोल सकते हो, तो सोर्स पीसीबी को हमने सबसे पहले डिस्कनेक्ट किया, डिसअटैचमेंट करा हूँ फ्रेम से। उसके बाद पैनल को सही सलामत अटैच करके रखने के लिए जो फ्रेम लगा हुआ रहता है ऊपर में, वो हमने बहुत ही बारीकी से, बहुत ही अच्छे तरीके से निकाला हूँ, ताकि ये फ्रेम का जो कनेक्टर होता है, जो लॉक होता है, वो लॉक टूट ना जाए। उसके बाद हमने इसको साइड में अच्छे से रख लिया हूँ। उसके बाद अब बारी आते हैं, ये जो पैनल पहले से लगा हुआ था, क्रैक करा हुआ पैनल, इस पैनल को हम सही सलामत बाहर निकालेंगे, क्योंकि इस पैनल के पीछे जो रिफ्लेक्टर लगे होते हैं वो रिफ्लेक्टर को बचाते हुए, यानी कि वो ख़राब ना हो जाए, इसीलिए हम पैनल को बहुत ही अच्छे से निकालेंगे। और इसके अलावा भी और एक बात आती है कि पैनल को निकालने के लिए कई बार वो हमारा पैनल एक अच्छे गाम के ज़रिए जो है वो चिपका रहता है। तो उसको डिसअटैचमेंट करने के लिए, डिस्कनेक्ट करने के लिए हमारे को ये एक पत्ती को मैंने इस्तेमाल करा हूँ। उसके बाद उसको डिस्कनेक्ट कर दिया हूँ। उसके बाद ये, ये देख सकते हो हमारा पैनल जो कि टूटा हुआ है, ये मैं साइड में रख लेता हूँ। और इसके बाद हमारा नया पैनल, अभी ये जो देख रहे होंगे ये बिल्कुल एलजी का नया पैनल है, जिसका नंबर भी आप लोगों को मैंने पहले ही दिखा दिया हूँ दो तीन वीडियो के अंदर। तो ये पैनल हमारे पास अवेलेबल है। तो हम जितने भी पैनल को रिप्लेसमेंट करता हूँ, किसी भी टीवी का क्यों ना हो, ये जो आप पैनल देख रहे होंगे इसी पैनल को लगाता हूँ जो कि एलजी का है। और इसका पिक्चर क्वालिटी की बात करें तो बहुत ही ज़बरदस्त है। हमने बहुत सारे अलग-अलग तरीके का या, या कंपनी का पैनल को इस्तेमाल करा हूँ, जैसे कि हो गया बी ओ ई हो गया, सैमसंग हो गया, सोनी हो गया, लेकिन ये जो पैनल है एलजी का, इसका पिक्चर क्वालिटी सबसे अच्छा लगा है। इसीलिए जितने भी हमारे पास टीवी आते हैं पैनल को रिप्लेसमेंट कराने के लिए, तो इसी पैनल को लगाता हूँ। इसमें क्या होता है कि एक दो सौ रुपीज़ के लिए कस्टमर का जो सेटिस्फेक्शन होता है बहुत ही ज़्यादा हाई लेवल का होता है, यानी कि उसको खुशी होती है जब पिक्चर देखता है इस पैनल के अंदर। इसीलिए मैं इसी पैनल को इस्तेमाल करता हूँ। और दोस्तों इस पैनल के साथ एक टिकॉन बोर्ड भी आते हैं और उस टिकॉन बोर्ड को लगाने के बाद इसका पैनल का जो लाइफ है वो और भी बढ़ जाती है। और ये बिना टिकॉन के नहीं चलता है और टिकॉन पैनल के साथ ही मिलता है। चलिए अब मैं इसका फ्रेम को सही सलामत अटैचमेंट कर देता हूँ। उसके बाद मैं क्या करूँगा, इसके अंदर जो टिकॉन लगाने पड़ता है वो टिकॉन को लगा के हमको को क्या करेंगे, इसके अंदर नॉर्मल बोर्ड लगा हुआ है उस बोर्ड को हम निकाल के एक एंड्रॉयड बोर्ड लगाएंगे, क्योंकि अभी ये जो हमारा टीवी है ये नॉर्मल टीवी है और कस्टमर ने मेरे को बोला है कि इस टीवी को एंड्रॉयड बनाना है। तो सेम टू सेम 32 इंच का जो कॉम्बो मदरबोर्ड मार्केट से मिलती है वो सेम मदरबोर्ड हम इसके अंदर लगाएंगे, जिसके बाद ये टीवी हमारा एंड्रॉयड टीवी में कन्वर्ट हो जाएंगे। अगर आपको भी अपना टीवी को एंड्रॉयड बनाना है मदरबोर्ड को रिप्लेसमेंट करके, तो आप हमारे ऑनलाइन साइट से एंड्रॉयड मदरबोर्ड परचेस कर सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है एंड्रॉयड मदरबोर्ड का। उसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे कि एंड्रॉयड मदरबोर्ड को लगाने के बाद इस टीवी का इंटरफेस और इसके अंदर हम नेट चला के देखेंगे, यूट्यूब चला के देखेंगे और बाकी जो सारे सर्फिंग है वो हम सारे कुछ देखेंगे। सबसे पहले तो मैं इस टीवी को असेंबल कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए अभी जो है इसके अंदर जो नॉर्मल बोर्ड लगा हुआ है और इसी नॉर्मल बोर्ड को अभी देख सकते हो बोर्ड का कलर जो कुछ और है और हम इसके अंदर एंड्रॉयड बोर्ड लगाएंगे, जिसके बाद ये हमारा टीवी बिल्कुल नॉर्मल से एंड्रॉयड हो जाएंगे। बहुत सारे लोग मुझे कमेंट करके करते हैं कि हम अपने टीवी को एंड्रॉयड बनाना चाहते हैं, तो आपके पास दो रास्ता मतलब रहता है या मिलता है। आपने किसी भी नॉर्मल टीवी को एंड्रॉयड टीवी में बनाने के लिए हमारे पास पहला जो रास्ता होता है वो हमारे पास होता है कि एंड्रॉयड टीवी बॉक्स, यानी कि मार्केट से जो एंड्रॉयड टीवी बॉक्स मिलता है उसको लगा के आप अपने नॉर्मल टीवी के एंड्रॉयड में कन्वर्ट कर सकते हो। उसके बाद दूसरा जो हमारा रास्ता होता है वो मदरबोर्ड चेंज करना, यानी कि मदरबोर्ड रिप्लेसमेंट। तो हमने इस टीवी के अंदर यही करा हूँ कि जो पुराना बोर्ड था वो हमने निकाल लिया हूँ, उसके बाद इसके अंदर नया एंड्रॉयड बोर्ड लगा दिया हूँ, जो कि आप देख सकते हो। अभी ये जो बोर्ड है हमारा एंड्रॉयड मदरबोर्ड है, कॉम्बो मदरबोर्ड 32 इंच के लिए। चलिए अभी ये मैं इसको असेंबल कर देता हूँ और इसको टेस्ट करके देखता हूँ। जो हमारा एंड्रॉयड का इंटरफेस है आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेंगे। अभी मैं अपना जो शॉप का वाईफाई है वो वाईफाई में अभी इस टीवी के साथ कनेक्ट करने वाला हूँ। यहाँ पे देखिए कनेक्ट हो चुका है और अब यूट्यूब भी ओपन हो चुका है। तो चलिए अब मैं कुछ चला के दिखाता हूँ। और मैं आपको दोस्तों बता दूँ कि नीचे देखिए जो वही सेम टू सेम मतलब टीवी है, सैमसंग लिखा हुआ है। और अभी हमने जो पैनल को इसके अंदर इस्तेमाल करा हूँ, देखिए स्टिकर भी लगा हुआ है। अभी मैंने स्टिकर को भी नहीं निकाला हूँ, आपको बीच में दिख रहा होगा कि बीच में जो स्टिकर है नया पैनल का वो आपको दिख रहा है। तो अभी मैं कुछ चला के दिखाता हूँ और इसका पिक्चर क्वालिटी मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से आपको देखने को मिलेंगे इसका पिक्चर क्वालिटी और शार्पनेस और ब्राइटनेस।
ঠিক আছে এবার আগেকার রিমোটটা দিয়েছিলেন?
मुझे आशा है कि दोस्तों आपको वीडियो बहुत ही पसंद आया है। अगर पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आप इसी प्रकार के और भी वीडियोस देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए। और दोस्तों अगर आपके मन में किसी भी चीज़ को लेकर कोई भी सवाल या सुझाव है तो नीचे हमें कमेंट करके बता सकते हो, मैं उसके ऊपर बहुत ही जल्द वीडियो बना के आपके सामने पेश करूँगा। और ऐसा छोटा मोटा कोई चीज़ हुआ तो मैं जल्दी कमेंट पे ही आपको रिप्लाई कर दूंगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए wish you all the best.